आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली पाँच दशमलव दो के प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न संख्या एक है, यदि तीन अंकों की संख्या सात दो एक्स नौ से विभाज्य है तो x का मान क्या है? तो नौ से विभाज्यता हम जानते हैं कि यदि संख्या के अंकों का योग नौ से विभाज्य हो तो वह संख्या भी नौ से विभाज्य होगी। तो हम इसके अंकों को आ, को जोड़ेंगे। सात जोड़ दो जोड़ एक्स, सात जोड़ दो जोड़, अब x का मान ऐसा बैठाना है कि इसके अंकों का योग नौ से विभाज्य हो जाए। तो हम पहले इसको देखते हैं, सात जोड़ दो नौ, तो नौ तो नौ से विभाज्य है, तो यहाँ अगर हम शून्य दे दें तो ये पूरा योग आ जा रहा है नौ। तो अगर हम यहाँ शून्य बैठा दे रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि योग आ रहा है नौ, और ये नौ नौ से विभाज्य है, इसलिए यह संख्या भी नौ से विभाज्य होगी। इसलिए हमारा x का मान मिल गया शून्य, सॉरी x का मान मिल गया शून्य। अब प्रश्न संख्या दो देखते हैं। यदि सात एक्स छः सात पाँच एक पाँच अंकीय संख्या है, ग्यारह से विभाज्य है, तो x का मान क्या है? तो ये हमारी संख्या है सात एक्स छः सात पाँच। तो ग्यारह से विभाज्यता हम जानते हैं कि यदि सम स्थान के अंकों का योग और विषम स्थान के अंकों का योग और दोनों का अंतर लेते हैं तो या तो शून्य होना चाहिए या ग्यारह का गुणज होना चाहिए। तो हम यहाँ लिखते हैं विषम, पहले से शुरू करते हैं, विषम विषम स्थान के अंकों का योग। तो विषम स्थान में कौन कौन से हैं? सात, छः और पाँच, सात, छः और पाँच। तो सात, छः और ये पाँच, ये तीनों को जोड़ रहे हैं तो सात छः तेरह पाँच अट्ठारह आ गया। अब हम सम स्थान के अंकों का जो योग करेंगे, सम स्थान के अंकों का योग। तो सम स्थान में है x और सात, तो ये x plus seven, यहां तो सेवन है, देख रहे हैं हम 18 से 7 घटाते हैं, 18 से अगर हम 7 घटा देते हैं तो ये 11 आ रहा है, अर्थात ये 11 11 से विभाज्य है। तो वैसी स्थिति में यह संख्या भी विभाज्य हो जाएगी। तो हमें x का मान क्या रखना चाहिए, शून्य, तो ये हो गया सात। इसलिए सम इसलिए विषम स्थान के अंकों का योग एवं सम स्थान के योग सम स्थान के अंकों का योग अंकों का योग का अंतर, तो ये हो जा रहा है 18 घटाओ 7 यानी 11। तो ये ग्यारह नौ ग्यारह से विभाज्य है, इसलिए संख्या भी विभाज्य होगी, इसलिए यहाँ x का मान आ जाएगा, x का मान शून्य। आप शून्य यहाँ पर बैठा के देखें और ग्यारह से विभाजित करके देखें, भाग लगा के देखें तो ये वेरीफाई हो जाएगा। प्रश्न संख्या तीन, दो चार तीन छः पाँच आठ पाँच, ये संख्या है आ, कि तीन से विभाज्यता की जांच कीजिए। तो तीन से विभाज्यता के नियम क्या है? इसके अंकों का योग यदि तीन से विभाज्य हो तो संख्या भी तीन से विभाज्य होगी। तो आइए इसके अंकों का योग करते हैं, दो जोड़ चार जोड़ तीन जोड़ छः जोड़ पाँच जोड़ आठ जोड़ पाँच, और इसे आप जोड़ेंगे तो ये आता है तैंतीस। और तैंतीस में तीन से भाग लगा के देखिए, तैंतीस से तैंतीस में तीन से दे रहे हैं तो तीन एका ये तीन शून्य, फिर ये तीन आया, तीन एका तीन, ये शून्य, यानी तैंतीस में तीन से पूरा पूरा भाग लग जा रहा है, अर्थात ये संख्या भी तीन से विभाज्य होगी।
प्रश्न संख्या चार, तीन हजार तीन सौ पचहत्तर की पाँच से विभाज्यता की जांच कीजिए। तो पाँच से विभाज्यता के नियम क्या है? संख्या के इकाई अंक में यदि पाँच या शून्य हो तो वह संख्या पाँच से विभाज्य होती है। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि इस संख्या में तीन हजार तीन सौ पचहत्तर में इकाई अंक में पाँच है, चूंकि तीन हजार तीन सौ पचहत्तर के इकाई स्थान पर पाँच है, इसलिए यह संख्या पाँच से विभाज्य होगी। अब प्रश्न संख्या पाँच लेते हैं। एक हजार आठ सौ अड़तालीस की चार से विभाज्यता की जांच कीजिए। तो चार से विभाज्यता का नियम क्या है? संख्या के इकाई एवं दहाई से बनने वाली आ, संख्या अगर चार से विभाज्य हो तो वह संख्या भी चार से विभाज्य होती है। तो यहाँ संख्या है एक हजार आठ सौ अड़तालीस। तो इकाई और दहाई, इकाई और दहाई के अंकों से बनने वाली संख्या ये हो जा रही है अड़तालीस। तो अड़तालीस में हम चार से भाग देके देखते हैं, चार एका चार और ये आठ आया, चार दूना आठ। तो हम देख रहे हैं कि ये अड़तालीस चार से विभाज्य है, इसलिए यह संख्या एक हजार आठ सौ अड़तालीस भी चार से विभाज्य होगी। चूंकि अड़तालीस चार से चार से विभाज्य है, अतः एक हजार आठ सौ अड़तालीस भी चार से विभाज्य होगी।